हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी व्रत टिक्की की रेसिपी जिसके लिए मैंने यहाँ पर चार उबले हुए आलू को अच्छे से मैश कर लिया है उसमें हम एड़ करेंगे एक कप सिंगाडे का आटा और उसके बाद हम एड़ करेंगे कुरियंडर लिफ्स धनिया स्वाद अनुसार सेंधा नमक एड़ करेंगे रॉक साल्ट हाफ टेबल स्पून एड़ करेंगे ब्लैक पैपर एक टेबल स्पून एड़ करेंगे भुना जीरा पाउडर स्वाद अनुसार हरी मिर्च ग्रीन चिली एड़ करेंगे और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और हाथों पर थोड़ा सा मिक्षर लेंगे उसे अच्छे से हम राउंड राउंड करेंगे अच्छे से टिकी की शेप देंगे और प्लेट पर निकाल लेंगे इसी तरह से हम मिक्शर की सभी टिकी बना कर रेडी कर लेंगे इसे अच्छे से शेप देंगे आप किसी भी तरह की शेप बना सकते हैं ओवल राउंड और इसे प्लेट पर निकाल लेंगे आइल को मैंने पहले से गरम होने के लिए रख दिया है अब हम सभी व्रत की टिकी को फ्राई करेंगे फ्राई हम बिल्कुल लो टू मीडियम ओयल में मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे इसे हम टर्न करके दूसरी तरफ से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे दोनों तरफ से हम टिक्की को अच्छे से क्रिस्पी होने तक, कोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे चार से मिनट, चार से पांच मिनट लगे हैं मुझे फ्राई करने में टिक्की हमारी व्रत की रेडी है, फ्राई हो चुकी है इसे हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे इसी तरह से हम सभी टिक्की फ्राइ करके रैडी कर लेंगे रैडी है हमारी वुरत की टिक्की इसे मैंने दही और हरी चटनी के साथ सर्फ किया है देखिए अंदर से कितनी सौफट और बाहर से कितनी क्रिस्पी बनी है ये वरत की सिंगाडे के आटे की टिकी अगर फ्रेंड्स आपको हमारी आज की एस पी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मिलती है एक नई रेसिपी के साथ गुड़ बाई